आज की क्लास में हम आदर्श विद्यार्थी पर निबंध करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। विद्यार्थी शब्द का अर्थ है विद्या का अध्ययन करने वाला। आदर्श विद्यार्थी उसको कहा जाएगा जिसका जीवन दूसरे विद्यार्थियों को प्रेरणा दे सकेगा। आज के विद्यार्थी ही कल के राष्ट्र निर्माता हैं। अतः एक आदर्श विद्यार्थी में ऐसे गुणों का होना आवश्यक है जो एक अच्छे समाज का निर्माण करने में सहायक हो। गुण ऐसे होने चाहिए जिनसे भविष्य में उसका पूरा समाज आदर करे। इस दृष्टि से आदर्श विद्यार्थी को सुशील, विनम्र, अनुशासन प्रिय, आज्ञाकारी, सदाचारी और अध्ययन प्रिय होना चाहिए। आदर्श विद्यार्थी अपने जीवन का एक क्रम निश्चित कर लेते हैं। उन्हें कब उठना है, कब सोना है, कब खेलना है और कब पढ़ना है, उसी के अनुसार वह अपने कार्यकलाप करते हैं। एक आदर्श विद्यार्थी कभी आलस्य नहीं करता है, वह किसी भी काम को छोटा नहीं समझता है। अध्ययन काल के समय परिश्रम से प्राप्त की गई विद्या ही सफल होती है। आदर्श विद्यार्थी के जीवन का मूल मंत्र सादा जीवन उच्च विचार होना चाहिए। उसे चाहिए कि वह स्वावलंबी बने और अपना कार्य स्वयं करे। तो आज की क्लास में इतना ही, फिर अगले क्लास में मिलते हैं। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।